हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं tail of amputation in buffalo calf. ये साथियों लवारा आप देख रहे हैं, ये कई दिनों से इसकी पूंछ में जख्म होने की वजह से मवाद पड़ी हुई है, पस पड़ा हुआ है। यहाँ पर इसका ओनर का कहना है कि कई दिनों से इस पर स्प्रे मार रहे हैं और कुछ एंटीबायोटिक्स इंजेक्शन लगा रहे हैं, लेकिन फिर भी ये ड्राई नहीं हो रही है। तो साथियों, अगर किसी लवारे की पूंछ में जख्म हो जाए या मवाद या पीप पड़ जाए तो उसको कैसे पूंछ कैसे काट जाती है कि जल्द से जल्द पशु पूंछ काटने के बाद ठीक हो जाए। देखिए, जब भी किसी पूंछ में मवाद या पस पड़ जाता है तो साथियों उसमें कंडीशन में ठीक होने के बहुत कम चांस रहते हैं, यानी इंजेक्शन लगाने से जानवर ठीक नहीं हो पाता, वो वहाँ से टैल यानी पूंछ काटने पड़ती है और जब पशु की पूंछ कट जाती है तो पशु जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पर हम टैल का ऑपरेशन करने वाले हैं और ये साथियों कम से कम एक या दो इंच तक मवाद और पीप भरा हुआ है और साथ ही में सूजन भी, स्वेलिंग भी आ रही है, तो थोड़ा पीछे हट के हम इसको काटेंगे कि आगे तक इन्फेक्शन ना जाए। तो सबसे पहले हमें बालों को काटना है ऑपरेशन करने के लिए। बालों को अच्छी तरह जहाँ से आप काट रहे हैं वहाँ से साथियों पहले साफ सफाई कर लें और पूंछ काटने से पहले सबसे हमें साथियों टूर्निकेट बांधने हैं, यानी ब्लड को रोकने के लिए ऊपर हिस्से में साथियों पहुँच के टूर्निकेट बांधने हैं। ये लवारा है तो साथियों एक ही टूर्निकेट बांध सकते हैं, और अगर भैंस होती है तो साथियों वहाँ पर ब्लड फ्लो ज़्यादा होता, उसमें दो या तीन टूर्निकेट बांधने पड़ते हैं। तो यहाँ पर साथियों हमने सबसे पहले इसके बालों को रिमूव करा अच्छी तरह और फिर साथियों इस पर बीटाडीन का बीटाडीन का घोल लगाया जिससे कोई इन्फेक्शन ना हो, और उसके बाद हम इसको साथियों धीरे धीरे इंसिजन दे के एक फ्लैप बना रहे हैं। चारों तरफ से साथियों हमें इंसिजन देना है और एक फ्लैप बनाना है और जानवर की पूंछ साथियों एक कंडीशन ऐसी आ जाती कट जाती, क्योंकि लवारों की पूंछ में इतनी ज़्यादा हैवी इतनी मजबूत हड्डियां नहीं होती हैं, तो आसानी से बिना ब्लेड के, यानी जो आरी का ब्लेड होता है बिना ब्लेड के साथियों कट जाती है। खाली नॉर्मल जो 11 नंबर का सर्जिकल ब्लेड है वो पूंछ आसानी से कट जाती है। तो यहाँ पर जो ब्लीडिंग निकली है तो यहाँ पर हमने साथियों गर्म करके जो बोल्ट होते हैं उनको गर्म करके अच्छी तरह तो साथियों ब्लड को रोकने के लिए और जख्म को जल्द से जल्द ठीक करने के लिए इसको दागने का काम कर रहे हैं। क्योंकि जब कोई जानवर का अंग कटता है वहाँ से ब्लड निकलता है साथियों, और ख़ास तौर से टैल का ऑपरेशन करते हैं तो ब्लड को रोकने के लिए ये साथियों हमें बोल्टों का इस्तेमाल करना है। गर्म आयरन हो चाहे तो आपके पास चाहे बोल्ट हो, उनको अच्छी तरह गर्म करा लें और जब भी जहाँ से आप पूंछ काट रहे हैं उसको साथियों अच्छी तरह दाग दें जो आगे तक इन्फेक्शन ना हो और पशु जल्द से जल्द ठीक हो जाए। तो ये हम साथियों अच्छी तरह इसके चारों तरफ से दाब रहे हैं जो ब्लीडिंग बंद हो जाए। और ब्लीडिंग बंद होने के बाद, दागने के बाद साथियों हमें इसकी साफ सफाई करनी है।
या किस तरह का बाल वगैरह या जख्म वगैरह कोई रह तो ना गया, कहीं पर ब्लीडिंग तो नहीं है। इन चीज़ों का देखना हमें बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। और ख़ास तौर से साथियों अपने हाथों, अगर ऐसा काम करें, हाथों पर स्प्रिट वगैरह ज़रूर लगा लें, जिससे कि कोई प्रॉब्लम ना हो, इन्फेक्शन ना बने। तो अच्छी तरह हम इसकी साफ़ सफ़ाई करके अब हम इसको साथियों पट्टी करने वाले हैं। पट्टी करना साथियों बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जानवर के पिछले हिस्से में बैठता है या मारता है तो जानवर का जो जो नमी ना पहुँचे पहुँच में तो एक या दो दिन इसकी आप ज़रूर पट्टी कर दें, जिससे पशु आपका जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पर हम साथियों एक गोज बना रहे हैं पट्टी करने के लिए, और यहाँ पर हमने साथियों डीसी पाउडर का यूज़ किया है, जो जख्म को जल्दी सुखाएगा और साथियों एंटीबायोटिक भी है। और डीसी में साथियों डाइक्रिस्टासिन होता है, ढाई ग्राम का इंजेक्शन होता है। ये आधे से भी कम हमने इसको गोज में लेके इसकी पहुँच पर बांधा है, ये देख सकते हैं। और इसका जख्म साथियों बहुत ही जल्दी और ड्राई हो जाएगा, ये देख सकते हैं। अब हम इसकी पट्टी कर देंगे, ये पट्टी इस तरह से हमें कर देनी है। और यहाँ पर साथियों हमने बैंडेज करने के बाद इसको जो इंजेक्शन लगाए हैं, तो पेन किलर में हमने साथियों इसको दो एम एल मेलोनेक्स दिया है, दो एम एल हमने इसको एविल दिया है। और एंटीबायोटिक की मैं बात करूं तो यहाँ पर हमने इसको वन ग्राम का मोनोसेफ तीन एम एल पानी में डाइल्यूट करके इसको डीप इंटरमस्कुलर लगाया। ये साथियों पहुंच इतनी हमने काटी थी इसकी, इतनी सड़ी हुई थी और सब में साथियों सूजन आ रही थी, इन्फेक्शन हो रहा था। तो इस तरह से आपने इलाज करना है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।